गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं दीपा रावत आज आपके लिए लेके आई हूँ कक्षा दस के गणित चैप्टर सेवन निर्देशांक ज्यामिति प्रश्नावली seven point two exercise seven point two. बच्चों आज हम इस एक्सरसाइज इस वीडियो में करने वाले हैं एक्सरसाइज सेवन पॉइंट टू का question number four and question number five. तो आइए शुरू करते हैं question number four. Question number four में बच्चों आपको दिया है बिंदुओं माइनस थ्री कॉमा टेन और सिक्स कॉमा माइनस एट को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस वन कॉमा सिक्स किस अनुपात में विभाजित करता है। आपको क्या दिया है, कोई दो पॉइंट्स दिए हैं, मानो ए और बी हैं, हमने ले लिया ये ए और बी हैं और इनके कोऑर्डिनेट्स हमने निर्देशांक लिख लिए हैं minus ten, minus three comma ten and six comma minus eight. अब हमें बताना है कि कोई बिंदु है माइनस वन कॉमा सिक्स जो इनके बीच में इनको किस अनुपात में वही विभाजित कर रहा है। तो माना हमने उस बिंदु को मान लिया कि वो बिंदु क्या है, P है, जो माइनस वन कॉमा सिक्स जिसके निर्देशांक के दिए हैं वो क्या है, P बिंदु है, जो रेखाखंड A और B को क्या कर रहा है, एम वन अनुपात एम टू में विभाजित कर रहा है। तो ये मैंने स्टार्टिंग से बता रही हूँ आपको। माना जो दिए गए बिंदु हैं वो ये ए ये है, ये बी है, हमने इसको P ले लिया है। ये P बिंदु इस ए और बी को एम अनुपात एम वन अनुपात एम टू में विभाजित कर रहा है। तो बच्चों विभाजन सूत्र से हम क्या जानते हैं कि जो विभाजन सूत्र था हमारे पास, अभी इसके जो ये बिंदु निकले होंगे तो किसी न किसी सूत्र से निकले होंगे ना। तो अब हमें पता है कि ये बिंदु जो आ, हमें पता था कि विभाजन फॉर्मूला जो था, विभाजन सूत्र जो था, उससे जो निर्देशांक निकलते थे वो कैसे निकलते थे, क्या होते थे इसके निर्देशांक। अगर मैं इसके निर्देशांक लिखना चाहूँ तो M one X two, M one X two plus M two X one upon M one M two, मैंने यही लिखा है यहाँ पे कि एक्स के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, M one X two plus M two X one, M one plus M two. उसी ढंग से वाई जो इसका होगा, वाई वाले के क्या हो जाएंगे, M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. अब हमें क्या करना है, ये इसका एक्स पार्ट है, ये इसका वाई पार्ट है, यानी कि इसकी भुज है, ये इसकी कोटि है, ये इसकी भुज है, ये इसकी कोटि, इससे हम तुलना करेंगे, हम देखेंगे तो ये एक्स वाला पोर्शन कौन सा है, माइनस वन वाला पोर्शन है। मैंने यहाँ पे क्या लिख लिया है, माइनस वन लिख लिया है, और यहाँ पे क्या लिख लिया है, ये वाला पोर्शन कौन सा, वाई वाला पोर्शन, यहाँ पे सिक्स लिख लिया है। भाई अब इसको मेरे को क्या करना है, सिंपल सॉल्व करना है यहाँ से। तो मैं इसको सॉल्व करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिख लिया माइनस वन। देखो एम वन की जगह में क्या है, एम वन हमें पता नहीं है, एम वन एम टू तो हमें ज्ञात करना है, एम वन को एम वन ही रहने दीजिए। एक्स टू क्या है, आपको पता है कि ये क्या होते हैं इसके एक्स वन वाई वन होते हैं, और ये क्या है इसके एक्स टू वाई टू है, है ना। तो अब क्या हो जाएगा, एम वन आपको ज्ञात करना है, एक्स टू क्या हो जाएगा सिक्स प्लस एम टू आपको ज्ञात करना है, एक्स वन क्या हो जाएगा माइनस थ्री, और एम वन एम टू आप ऐसे लिखेंगे। उसी ढंग से इसमें भी एम वन ऐसे लिख दिया, वाई टू क्या है माइनस एट है, प्लस एम टू क्या है ऐसी पता नहीं, पता आपको ऐसे निकालना है, इसको एम टू ऐसे रहने दीजिए।
एंड वाई वन क्या है आपका? टेन है तो टेन लिख लिया upon M one plus M two. अब देखिए सारी सॉल्व करिए इसको, सिक्स एम वन हो जाएगा ये minus three M two upon M one plus M two, उसी ढंग से ये भी क्या हो जाएगा? Minus eight M one plus ten M two M one plus M two. अब आप क्या करिए, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, है ना। इसको मैंने यहाँ क्रॉस कर लिया, इस देखो जब इसको क्रॉस करेंगे तो वन के साथ मल्टीप्लाई होने पर ये वन ही आता है, लेकिन माइनस का साइन आ गया तो मैंने माइनस का साइन लिख लिया, फिर एज इट इज़ लिख लिया इसको इसको एक्सपेंड करा तो क्या हो जाएगा माइनस एम वन, ये माइनस बाहर है, ये अंदर जाएगा, इसको भी प्लस को क्या कर लेगा, ये माइनस में कन्वर्ट कर लेगा, माइनस एम टू, ये इधर ले आई मैं left hand side six M one, इसको भी लेफ्ट हैंड साइड ले आए, प्लस ये माइनस का तो इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा three M two equals to zero. M one वालों को एक साइड करिए और एम टू वालों को एक साथ ऐड करिए, ठीक है। एम वन वाला ये है और ये है, minus M one minus six M one, ये क्या हो जाएगा माइनस सेवन एम वन, ये क्या है थ्री एम टू में से एक एम टू गया तो क्या बचा रह गया, टू एम टू बचा रह गया इक्वल्स टू ज़ीरो, इधर कुछ नहीं बचा, ज़ीरो कर लिया। अब मैंने क्या करा कि टू एम टू को इधर ही रहने दिया, माइनस का था तो इधर जाके क्या हो जाएगा प्लस में हो जाएगा, सेवन एम वन हो जाएगा, क्योंकि हमें तो M one upon M two निकालना ना, तो इसलिए इसको इधर ले जाना जरूरी है, ठीक है। आप M one upon M two लिखिए तो ये एम वन वैसे ही रहा, एम टू ऐसे रहा, इसके नीचे क्या आ गया टू अपॉन सेवन हो जाएगा। आप क्रॉस करके चेक कर लीजिए कि वही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, सेवन एम वन और टू एम टू, तो आपको लिखना है इस ढंग से इसको, ठीक है। उसी ढंग से आप इसको भी करिए, आप इसमें क्या करेंगे, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया, ये six M one plus M two आ गया equals to minus eight M one plus ten M two, इसको आप एक्सपेंड करिए, six M one plus six M two equals to minus eight M one plus ten M two, ठीक है। मैं सबको इधर ले आई, इधर जीरो रह जाएगा, सबको इधर लाने पे six M one plus six M two, ये माइनस का था इधर आके प्लस, ये प्लस था ये माइनस का, टेन एम टू हो जाएगा equals to zero. M one वालों को ऐड किया, six M one eight M one, ये फोर्टीन एम वन हो गया, और ये सिक्स एम टू और ये माइनस टेन एम टू क्या हो जाएगा minus four M two equals to zero, यानी कि ये क्या हो जाएगा। अब मैं इधर इसको इधर ले जा रही हूँ क्योंकि माइनस वाले को इधर ले जाएंगे, मैं कंपेयर करना है, मैं माइनस साइन को नहीं, माइनस को मैं कोशिश करने की उसको प्लस में कन्वर्ट कर सकें, इसको इधर ले जाना है, इसलिए यहाँ पे भी मैं किसको ले गई थी, इधर माइनस वाले को लेके गई थी, है ना। तो यहाँ पे इस माइनस वाले को लेके जाएंगे, minus fourteen M two, four M two, ये fourteen M one equals to four M two, तो M one by M two आ जाएगा आपके पास फोर अपॉन फोर्टीन यानी कि टू अपॉन सेवन। तो यानी कि जो हमने रेशियो ज्ञात करना था, अनुपात हमें एम वन एम टू निकालना था, एम वन एम टू निकालना, दोनों से क्या आ गया वो दो अनुपात सात आ गया है, दो अनुपात सात आ गया है, यही हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बच्चों बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव में है आपका, आपको वह अनुपात ज्ञात करना है जिसमें बिंदुओं ए यानी कि ए के कोऑर्डिनेट्स आपको निर्देशांक दे रखे हैं वन कॉमा माइनस फाइव और बी के दे रखे हैं माइनस फोर कॉमा फाइव को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स एक्स से विभाजित होता है, ठीक है। और इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी आपको क्या करने, ज्ञात करने। मैंने बोल दिया आपको ये ए है, ये बी है, यानी कि X one Y one same पहले की तरह क्वेश्चन है। ये बी भी क्या हो गया, एक्स टू वाई टू। अब आपको अनुपात निकालना है, आप अनुपात एम वन एम टू लेके भी कर सकते हैं और के रेशियो वन भी लेके कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपका आंसर सेम आता है, इसमें कन्फ्यूजन वाली कोई भी बात नहीं है। अब आपको मैं के रेशियो वन ले रही हूँ, ठीक है, के रेशियो वन से मैं इसको सॉल्व करके कर रही हूँ। एम वन एम टू से हमने पहले का क्वेश्चन किया है। अब आपको ये देखना है कि यहाँ पे क्या लिखा है, ए और बी को मिलाने वाला रेखाखंड, जो ए और बी को मिलाने वाला रेखाखंड है ना, एक्स एक्स से विभाजित होता है। किससे विभाजित होता है, एक्स एक्स से, यानी कि यहाँ पे कोई ऐसा पॉइंट है, मानो पॉइंट सी है जो ए और बी रेखाखंड को एक्स एक्स पे विभाजित करता है। अब आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखनी है, ये मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो में भी बताया आपको कि एक्स एक्स पर उपस्थित, जहाँ पर एक्स एक्स की बात आ गई वहाँ पर क्या होने वाला है आपका, कोटि ज़ीरो होने वाली है, यानी कि वाई आपका ज़ीरो होने वाला है, एक्स रहेगा वहाँ पर। और जहाँ पे ये वाई एक्स की बात करेगा वहाँ पे आपका एक्स ज़ीरो हो जाएगा और वाई आपका रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स एक्स की बात कर रहा है तो एक्स मैंने वही मान लिया कि एक्स एक्स है, एक्स एक्स पे काट रहे हैं तो एक्स तो होगा, लेकिन वाई क्या होगा इस केस में, ज़ीरो होगा, ठीक। तो मैंने अनुपात भी ले लिया कि क्या अनुपात वन में विभाजित करा है। अब वैसे जनरली हम क्या लेते हैं, एम वन एम टू लेते हैं, तो यहाँ पे मैंने के रेशियो वन ले लिया, तो यानी कि एम वन ये वाला हो जाएगा और एम टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। अब बिंदु सी के निर्देशांक हमें विभाजन सूत्र से हम जानते हैं कि क्या होते हैं, M one X two plus M two X one upon M one plus M two, फिर वही M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. आप सारे मान इसमें रखिए, के की जगह में के, एक्स टू की जगह में क्या हो जाएगा, माइनस फोर है, प्लस एम टू की जगह में क्या है, वन है, अभी बोला मैंने, और एक्स वन की जगह में क्या है, ये भी वन है, तो मान रखा हमने के प्लस वन। उसी ढंग से एम वन की जगह में क्या है, के है, वाई टू की जगह में क्या है, फाइव है, प्लस एम टू की जगह में क्या है, वन है, और वाई वन की जगह में क्या है आपके पास, माइनस का फाइव है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करके आ जाएगा आपके पास minus four K plus one upon K plus one, और यहाँ से आ जाएगा आपके पास five K minus five upon K plus one. अब देखो हमने तो बोल दिया कि क्या है, सी के निर्देशांक ये हैं, हमारे पास क्या है, सी के निर्देशांक ये हैं, लेकिन सी के निर्देशांक क्या है एक्चुअली में, ये हैं। अब हम अगर इससे तुलना करें कि हमने भाई ये निकाले और यहाँ हमें ये बोल रहे हैं, अब हम इसकी अगर तुलना करेंगे तो ये इसका एक्स वाला पोर्शन हो जाएगा। अगर मैं इसको एक्स के बराबर रखूँ तो एक्स तो हमें खुद ही नहीं पता कि एक्स क्या है, तो यहाँ से टफ पड़ेगा इसको कैलकुलेट करना, क्योंकि हमें एक्स पता ही नहीं है, है ना। तो हम क्या करेंगे, ये वाई वाला coordinate है, यहाँ पे वाई वाला है, यहाँ पे वाई वाला क्या है, ज़ीरो है। तो अगर मैं बोलूँ कि मैं इसके साथ भाई तुलना कर रही हूँ तो फाइव के minus five upon K plus one की वैल्यू मैं क्या लिख सकती हूँ, ज़ीरो लिख सकती हूँ, क्योंकि ये भी तो इसका वाई है, ये भी इसका क्या है, वाई है। तो मैंने यहाँ से तुलना करी तो मैंने ये लिख लिया फाइव के माइनस वन, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ज़ीरो हो गया, तो फाइव के इक्वल्स टू क्या आ गया आपके पास, फाइव के इक्वल्स टू फाइव आ गया, तो यानी कि के की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, वन आ गई। तो जो आपके पास अनुपात हमने शुरू में माना था कि के अनुपात वन था, है ना, तो के की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, वन आ गई। तो ये अनुपात क्या निकल के आएगा, आएगा आपके पास वन रेशियो वन। तो अभी इस अनुपात जो हमें चाहिए था वो क्या है, वन अनुपात वन है। अब हमें क्या करना है बच्चों, इसके साथ ही साथ हमें बिंदु सी के निर्देशांक भी ज्ञात करने हैं। सी के निर्देशांक क्या बोले हमने, एक्स कॉमा ज़ीरो है। अभी हमने बोला सी के निर्देशांक ये भी हैं, तो यहीं से हम फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि अब हमारे पास क्या आ चुका है, के का मान आ चुका है। हम के का मान इसमें रखेंगे तो हम देखेंगे, तो हम देखते हैं कि क्या आ गया। बिंदु सी के निर्देशांक हमने क्या करे थे, माइनस फोर के प्लस वन ये थे, अभी बोला था। के, के की वैल्यू आप रख लीजिए, के की वैल्यू अभी हमारी क्या निकल के आई है, वन निकल के आई है ना, के इक्वल्स टू वन निकल के आया हमारा, सारा रखो आप। तो ये हो जाएगा आपके पास माइनस फोर के की जगह में one plus one upon one plus one, यहाँ पे के की जगह में वन ये आ जाएगा, इसको सॉल्व करके minus four plus one upon two, five minus five upon two, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू, यहाँ से आ गया आपके पास ज़ीरो। वैसे में पता था कि ये वाला तो ज़ीरो ही है, तो यानी कि जो आपके आपने एक्स कॉमा ज़ीरो लिया था वो यही है, यही आपका क्या है आंसर भी हो जाएगा। तो बहुत सिंपल ये क्वेश्चन था, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था।